सबसे पुरानी और महंगी Whisky है। यह समझना बेहद ज़रूरी हो जाता है कि आखिर इस Whisky में ऐसा क्या है जिसकी वजह से इसे पीने के लिए लोग लाखों करोड़ों रुपए तक खर्च कर देते हैं। नमस्कार, VOP HINDI में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिव्या पांडे। Whisky एक ऐसी शराब है जिसे पीने के लिए आपको समय देना पड़ेगा। जी हाँ, यानी अगर आपने एक 30 एम एल का पैक बनाया है और उसे नीट पी रहे हैं तो उसे ख़त्म करने के लिए आधे घंटे का समय देना पड़ेगा। शराब कई तरीके से आते हैं, Whisky, रम, वोडका, टकीला और ना जाने क्या-क्या। पीने वाले भी लाखों करोड़ों में हैं, लेकिन क्या सभी को सही तरीका पता है शराब पीने का? शायद नहीं। तो आज हम बात करेंगे Whisky पीने का सही तरीका क्या है। भारत में सबसे ज़्यादा बिकने वाली शराब ही Whisky है। Whisky टॉप पर आती है, लेकिन उसे पीने का सही तरीका शायद कुछ लोगों को ही पता है। दरअसल एक्सपर्ट्स का कहना है कि Whisky को कभी भी कोल्ड ड्रिंक और सोडे के साथ नहीं पीनी चाहिए। आखिर ऐसा क्यों? इसे हमेशा नीट पीना चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे नीट पिएंगे तो शरीर पर नुकसान पहुंचाएगी। जी नहीं, अगर आप सही तरीके से पिएंगे तो यह शरीर को सिर्फ उतना ही नुकसान पहुंचाएगी जितना कि पानी या फिर कोल्ड ड्रिंक के साथ पीने पर पहुंचाती है। अब आते हैं पीने के सही तरीके पर। दरअसल अपने 30 एम एल पैक को आप आराम से समय देकर पिए, जैसे आप गरम-गरम चाय पीते हैं। तो आज के बाद जब भी कभी आप Whisky पिए तो उसे नीट पिए, लेकिन तरीके के साथ, समय के साथ पिए। आखिर शराब में कोल्ड ड्रिंक क्यों नहीं मिलानी चाहिए? एक्सपर्ट्स कहते हैं कि अगर आप शराब में कोल्ड ड्रिंक मिलाकर पीते हैं तो इससे आपको नशा तुरंत चढ़ जाता है। हालांकि यह आपकी सेहत के लिए हानिकारक होता है। दरअसल जब आप शराब और कोल्ड ड्रिंक को एक साथ मिलाकर पीते हैं तो आपके शरीर में पानी की कमी हो जाती है। और दूसरी बात है कि शराब में कोल्ड ड्रिंक मिलाने से शराब की मात्रा का अंदाज़ा नहीं होता। इसकी वजह से आप शराब को ज़्यादा पी लेते हैं। कई बार तो इसकी वजह से हार्ट अटैक और स्ट्रोक का खतरा भी बढ़ जाता है। तो Whisky रम के साथ समय देना ना भूलें। ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय ज़रूर रखें।